नमस्कार, lead India Publishers Association में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं डॉक्टर तरुणा एस गौड़। पिछले वीडियो में हमने फोटो जर्नलिस्ट और वीडियो जर्नलिस्ट के लिए कुछ कोड ऑफ कंडक्ट्स बताए थे जो भारतीय प्रेस परिषद यानी प्रेस काउंसिल ऑफ इंडिया द्वारा बताए गए हैं, जिसका पालन करना प्रत्येक पत्रकार, फोटो जर्नलिस्ट और वीडियो जर्नलिस्ट का धर्म है। इनको अक्षरशः पालन करना चाहिए। हमने बताया था कि अगले वीडियो में हम आपको निषेध के बारे में बताएंगे कि क्या-क्या नहीं करने के लिए गाइडलाइन जारी की गई है। पहला, घटनाओं को जानबूझकर बदलने या प्रभावित करने का प्रयास नहीं करना चाहिए। इसका मतलब जितने भी फोटोग्राफर हैं जो घटना को कवर करते हैं उनको इस एंगल से उस वीडियो या फोटो को पेश करना चाहिए कि वो घटना एज इट इज़ दिखे, ये ना लगे कि कहीं से भी उसका दुरुपयोग किया जा रहा है या तोड़ मोड़ के पेश किया जा रहा है। दूसरा, गोपनीयता में हस्तक्षेप नहीं करना चाहिए जब तक कि वो जनहित से जुड़ा विषय ना हो। ये एक बहुत व्यापक विषय है। यहाँ पर हम जब भी बात करते हैं व्यक्तिगत स्वतंत्रता की और जो भारतीय संविधान ने हमें दिया है, वहीं पर एक राइट टू privacy यानी कि गोपनीयता की भी बात आती है। तो ये हमारे संविधान ने हमें दिया है कि हमारी गोपनीयता का उल्लंघन कोई भी नहीं कर सकता, चाहे वो पत्रकार ही क्यों ना हो। लेकिन यहीं पर एक क्लॉज है कि अगर मान लीजिए कोई व्यक्ति है जो ऐसा कोई काम कर रहा है जिससे कि बहुत बड़े जनहित को प्रभावित होना है, तो फिर वहाँ पर वो गोपनीयता की शर्त कायम नहीं रह सकती। मान लीजिए कि कोई बहुत बड़ा नेता है या राज अभिनेता है, वो कोई ऐसा काम करे, क्योंकि उनकी छवि जो होती है वो रोल मॉडल के तौर पे काम करती है। अगर वही कोई गलत काम करें और उसका पता चले किसी जर्नलिस्ट को, उसके पास में वो खबर हो, वीडियो हो, फोटो हो, तो वो उसको प्रकाशित कर सकता है, जिसमें कि कुछ और नियम कायदे होते हैं। मान लीजिए कि वो उसके चेहरे को ब्लर करके भी दिखा सकता है, वीडियो को तो पूरे तौर पे नहीं तो शॉर्ट में दिखाया जा सकता है, जो आपत्तिजनक है उन चीज़ों को छुपाकर दिखाया जा सकता है, लेकिन इस काम को वो कर सकते हैं। तीसरा है, आतंकवादी हमलों, सांप्रदायिक दंगों या हिंसा की घटनाओं को कवर करते हुए शत विशत शवों के फोटो नहीं दिखाने चाहिए, जिससे कि लोगों में डर, नफरत या फिर भय का माहौल व्याप्त हो। इसका मतलब ये है कि कई बार ऐसी घटनाएं होती हैं जहां पर फोटो जर्नलिस्ट और वीडियो जर्नलिस्ट मौजूद होते हैं और उनके सामने जो तस्वीरें होती हैं वो एकदम ओपन होती हैं, लेकिन पत्रकारिता में ये उसूल है कि उन photos को या शत विशत शवों को एज इट इज़ नहीं दिखाया जाता, उन्हें ब्लर करके दिखाया जाता है। जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पर हम लेंगे, अभी जम्मू कश्मीर में आए दिन एनकाउंटर्स चलते रहते हैं और हर फोटो जर्नलिस्ट के पास उनकी तस्वीरें होती हैं, लेकिन वो उसके बावजूद भी उन्हें खुले तौर पर नहीं दिखाते, या तो उनको ब्लर करके दिखाया जाता है या फिर उनको केवल रिकॉर्ड के लिए अपने पास रखा जाता है। पांचवा क्लॉज बहुत ही इंपॉर्टेंट है जिसको समझना सबके लिए आवश्यक है।
यहाँ पर कहा गया है, ऐसे लोगों से पैसा, उपहार या अनुग्रह स्वीकार ना करें जो कवरेज को प्रभावित करने की मांग कर सकते हो। कई बार ऐसा होता है कि जो प्रेस होती है, मीडिया होता है, उसको इनवाइट किया जाता है। तो ऑब्वियसली जब आप किसी को इनवाइट करते हैं तो उसके लिए हमारे यहाँ भारतीय परंपरा है, अतिथि की तरह माना जाता है, तो उसका चाय पानी या फिर स्वागत तो थोड़ा बहुत होता है। तो आप भी कवरेज करने जाते होंगे, आपके साथ भी ऐसा होता होगा। लेकिन कई बार क्या होता है, लोग इसी आदर सत्कार के साथ कुछ गिफ्ट्स भी देने लगते हैं। गिफ्ट्स उस वक्त देते हैं एक कर्टसी के तौर पे, लेकिन उनकी इंटेंशन होती है कि वो खबर को अपने हिसाब से मोल्ड करवा सकें। तो वहाँ पर साफ-साफ मेंशन है, वैसे तो आ, किसी प्रकार का गिफ्ट नहीं लेना चाहिए, लेकिन अगर फिर भी कर्टसी वश अगर कोई दे रहा है उपहार की तरह या फिर आपका सम्मान की तरह, रिवॉर्ड की तरह, तो आप लें, लेकिन उन व्यक्तियों से तो बिल्कुल ना लें जो उस कवरेज को प्रभावित कर सकते हों। छठे नंबर पर है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, सूचना लेने के लिए किसी प्रकार का पैसा या फेवर नहीं लिया और दिया जा सकता। सूचना लेना पत्रकारों का काम है, फोटो लेना और वीडियो कवरेज करना भी पत्रकारों का काम है। वहाँ पर साफ-साफ मेंशन है कि फोटो जर्नलिस्ट और जो वीडियो जर्नलिस्ट है वो कभी भी किसी भी तरह से सूचना इकट्ठा करने के लिए पैसे की मांग नहीं कर सकते, पैसा या किसी तरह के फेवर की मांग नहीं कर सकते। इसके अलावा ऐसी नौकरी से बचें जो पत्रकारिता स्वतंत्रता में बाधा हो या समझौता करती हुई दिखाई देती हो। इसका मतलब है कि कई बार ऐसा होता है कि कोई लो, जो लोग होते हैं वो एक साथ दो-दो जॉब कर रहे होते हैं या बिजनेस कर रहे होते हैं, साथ-साथ पत्रकारिता भी चल रही होती है। हालाँकि जो फुल टाइमर पत्रकार हैं उनके लिए बिल्कुल मना है कि वो किसी और जॉब में हो, लेकिन फिर भी यदि कुछ जो जैसे फोटो जर्नलिस्ट होते हैं, हो सकता है वो किसी और जगह भी नौकरी करते हों, तो वहाँ पर उनके लिए ऐसा बताया गया है कि वो किसी ऐसी जॉब में नहीं होने चाहिए जिससे कि पत्रकारिता की स्वतंत्रता में बाधा पहुँचती हो। आठवें नंबर पर इसमें लिखा है, पक्षपात ना करें। ये तो हर पत्रकार के लिए है, फोटो जर्नलिस्ट के लिए भी वही बात लागू होती है और वीडियो जर्नलिस्ट के लिए भी वही बात लागू होती है कि आपकी खबर, आपकी फोटो, आपकी वीडियो से किसी भी तरह का पक्षपात नहीं होना चाहिए। चाहे वो आप किसी धर्म के विषय में बात कर रहे हो, चाहे किसी पार्टी विशेष के बारे में बात कर रहे हो, पत्रकार को हमेशा निष्पक्ष ही होना पड़ता है। नवे नंबर पर गाइडलाइंस में लिखा गया है, साथी पत्रकारों के काम का क्रेडिट ना लें। मतलब ये स्पष्ट है, जो हमारी पत्रकारिता है उसके अंदर आदर्शों का पालन किया जाता है, खुद से किया जाता है, कोई कंपेल नहीं करता। अब मान लीजिए कोई काम हो रहा है तो ऐसा नहीं कि उसका पूरा का पूरा क्रेडिट खुद ही ले लें कि ये काम के जिम्मेदार तो सिर्फ हम थे, ये हम ही कर सकते थे, हम ही ने किया।
अपने साथी पत्रकारों को भी जो कि कलम से काम कर रहे हैं, जो लिख रहे हैं, उनका भी उतना ही बड़ा रोल है। इसी तरह फ़ोटो पत्रकारों का भी रोल है। तो ये कुछ गाइडलाइंस थी जो कि भारतीय प्रेस परिषद द्वारा मेंशन की गई हैं कि फ़ोटो जर्नलिस्ट को या वीडियो जर्नलिस्ट को ये काम नहीं करने चाहिए। उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर भी कीजिए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।